Hello everybody, welcome back to my channel BEgin with Niraj. और आपका ये हैशटैग DAY4 है, तो हम PRACTICE करने वाले हैं। इसमें PCB का PRACTICE होगा आपका, 90 Questions होंगे, टॉप 90 Questions आपके लेके आई हूँ मैं, और PCB तीनों सब्जेक्ट आपके इसमें होंगे। कुछ बच्चे मेरे से बोल रहे थे मैम जीके भी करा दो, नर्सिंग एप्टीट्यूड भी करा दो, तो नर्सिंग एप्टीट्यूड हम जब एग्ज़ाम पास में आएगा तब कर लेंगे, क्योंकि अभी ज़्यादा जो मैंडेटरी जो आपके सब्जेक्ट हैं वो आपके हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, क्योंकि इसमें आप स्कोर अच्छा कर लोगे तो आपके जो दो सब्जेक्ट बचेंगे, मीन्स तीन सब्जेक्ट के आपके 40 क्वेश्चन होते हैं जीके और इंग्लिश के, और आपके रेस्ट ऑफ द आपका जो चैप्टर रह जाता है या सब्जेक्ट रह जाता है वो होता है नर्सिंग एप्टीट्यूड, उसके 40 क्वेश्चन होते हैं। तो हम वो जब आपका नज़दीक आएगा ना एग्ज़ाम तब हम उसकी तैयारी कर लेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल हमें तैयारी करनी चाहिए मेरे हिसाब से फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायो की, जिससे कि हमारी अच्छी हो जाए, स्कोर है वो बूस्ट हो जाए, ठीक है। तो चलिए, I hope you are well. Then हम स्टार्ट कर ले रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, the velocity of wind is measured by. तो ये क्वेश्चन बहुत रिपीट होता है तो, और ये कॉमन भी है, तो ये सभी को आपको पता भी होगा कौन सा क्वेश्चन है ये, और सभी को पता होगा। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, एनीमोमीटर, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of molecular motion does not contribute towards internal energy. तो इसमें से कौन सा मॉलिकुलर मोशन है जो कंट्रीब्यूट नहीं करता टुवार्ड्स इंटरनल एनर्जी में, तो वो ऑप्शन आपका हो जाएगा ट्रांसलेशनल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, the sliding friction is dash then the static friction. तो आपको ये भी बताना है, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा स्मॉलर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, earliest thermometer was developed by. जो अर्लीस्ट थर्मोमीटर था वो किसने डेवलप किया था, तो वो कौन थे आपके, आपका इसमें ऑप्शन हो जाएगा, इसका ऑप्शन है गैलीलियो, ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव ऑन करते हैं, द ऐसा यूनिट ऑफ टेम्परेचर। अब टेम्परेचर की आपको इस वाला का जो ऑप्शन है वो आपको बताना है कि आपका क्या ऑप्शन होगा, इसमें से केल्विन होगा, सेल्सियस होगा, फ़ारेनहाइट होगा या फिर जूल होगा। तो इसका आंसर आपको करना है। क्वेश्चन नंबर 5 आप करेंगे, question number 5 answer is this, ठीक है, तो आप इसका करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the correct value of 0 degree Celsius on Kelvin scale is. तो करेक्ट वैल्यू बतानी है आपको 0 डिग्री सेल्सियस पे केल्विन स्केल की, तो वो आपका ऑप्शन हो जाएगा 2, ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, 273.15 के केल्विन। तो आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, अगर आपको पता होगी, वैसे मुझे पता है, अगर हम केल्विन में चेंज करते हैं तो 273 के को हम क्या करते हैं, प्लस करते हैं। जैसे मान के चलो कि हमने 0 डिग्री सेल्सियस है मान के चल लिया, ठीक है, तो इसको हमने प्लस कर लिया तो हमारा कितना केल्विन हो जाएगा, 273 केल्विन आपका ये हो जाएगा, ठीक है। अगर हमें केल्विन से डिग्री सेल्सियस में लेके आना है तो हम क्या करेंगे, तो हम इसको जैसे मान के चलो आप कि आपकी जो वैल्यू है वो कितनी है कि ट्वेंटी सेवन वैल्यू है, ठीक है, ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, मान के चलिए। तो जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे केल्विन में तो कितना हो जाएगा, टू सेवेंटी थ्री इसमें ऐड कर देंगे हम, देन ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड आपका, ठीक है, थ्री हंड्रेड हो गया, हो गया। अभी हमें आपको वापस से केल्विन में आना है, मतलब सेल्सियस में लेके आना है। यहाँ पे केल्विन होगा, सॉरी बेटा, यहाँ पे केल्विन होगा, के लिखेंगे, ठीक है। अभी इसको केल्विन को हमें डिग्री सेल्सियस में लेके आना है, तो हमें वापस क्या करेंगे हम, अब इसमें से थ्री हंड्रेड में से हम क्या करेंगे, टू सेवेंटी थ्री को लेस कर देंगे, तो हमारा जो बचेगा वो कितना बचेगा, ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो ये डिग्री सेल्सियस में ऐसे आएगा माइनस करने के बाद में, और प्लस करेंगे तो केल्विन में हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। The temperature at which both the Fahrenheit and जो आपका सेंटीग्रेड होता है scales have the same value is, तो कौन सी वैल्यू होती है सेम वैल्यू, वो होती है आपकी चालीस डिग्री सेल्सियस माइनस का फोर्टी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, gas thermometers are more sensitive than the liquid thermometers because the gases क्या होती हैं, तो गैसेस क्या होती हैं आपकी, वो होती हैं हैव लो स्पेसिफिक हीट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, absolute zero on Celsius scale is, तो आपको एब्सोल्यूट जीरो पे सेल्सियस स्केल में बताना है आपको, तो वो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेल्सियस में मैंने आपको बता दिया, माइनस करेंगे हम, ठीक है, उसमें प्लस करेंगे, इसे माइनस करेंगे। Next question, the absolute zero is a temperature at which, तो एब्सोल्यूट जीरो जो होता है आ टेम्परेचर एट विच, तो वो होता है molecular motion in a gas would cease, ठीक है, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who invented the centigrade scale, किसने सेंटीग्रेड स्केल को इन्वेंट किया था, तो वो थे आपका एंडर सेल्सियस, तो इसीलिए उन्हें सेल्सियस बोलते हैं हम, सेल्सियस सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the temperature of a place on one sunny day is one thirteen on the Fahrenheit scale, the Kelvin scale reading reading of the temperature will be, तो इसका जो क्या हो जाएगा आपका थ्री एटीन केल्विन हो जाएगा। देखो इसमें फ़ारेनहाइट बोल रहे हैं ना इसमें, तो इसको आप निकाल सकते हो, इजीली निकल जाएगा आपका ऑप्शन, ठीक है। जैसे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following is the correct relation between the Kelvin temperature and the Celsius temperature. तो इसमें जो रिलेशन होता है वो आपका होता है फोर्थ, टी जो कैपिटल टी होती है वो वो आपका केल्विन और टी सी आपका सेल्सियस हो जाएगा, और प्लस उसमें हम क्या कर देते हैं two seventy three point one five आप जो ऐड कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो मरकरी थर्मामीटर होता है can we use to measure temperature up to, तो मरकरी टेम्परेचर जो थर्मामीटर होता है उसमें कितने टेम्परेचर को हम मेजर कर सकते हैं, उसमें यूज़ करते हैं, तो वो होता है आपका थ्री सिक्सटी डिग्री सेल्सियस, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following scientist invented the mercury thermometer. तो इनमें से कौन से साइंटिस्ट हैं जिन्होंने मरकरी थर्मामीटर को इन्वेंट किया था? तो वो कौन है आपके? वो हैं आपके D G Fahrenheit. Next question देखिए, the normal temperature of human body is. Normal temperature क्या होता है ह्यूमन बॉडी का, वो आपको बताना है। तो नॉर्मल टेम्परेचर क्या होता है ये तो सभी को पता होगा, ये भी आपको ऑप्शन बताना है, ठीक है। आपको 16 का भी आंसर करना है कमेंट बॉक्स में, ओके, ज़रूर करना है, ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल ज़रूर करना है, ज़रूर ज़रूर ज़रूर, ठीक है। मैं मैं कोई भी बच्चा देख रहा है, कोई भी हो, अगर सब्सक्राइब किया है मेरे चैनल को या नहीं भी किया है चैनल को, लेकिन उसका आंसर ज़रूर देना है मुझे कि मैम इसका ये सही होगा। दो क्वेश्चन आ गए आपके लिए, आपको इसका जवाब देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a non volatile solid is added to water, it boiling point will. तो अगर वोलेटाइल कोई नॉन वोलेटाइल आपका एक सॉलिड है जिसमें हमने वाटर को ऐड कर दिया है, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा उसका? तो वो होगा, क्या होगा? इंक्रीज, ओके, तो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। Next question, a change of 10 degree Celsius in centigrade scale corresponds to what change in Fahrenheit scale. तो वो आपका ऑप्शन हो जाएगा 18 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। इसमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज़ करना है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे जो आपके ऑप्शंस हैं वो वैसे डी होगा, ठीक है, डी ऑप्शन है आपका कि यहाँ पे वैसे बेसिकली लिखा गया है कि ए जो है वो अल्फ़ा है आपका, और बी क्या है आपका बीटा है, और ये गामा है, ठीक है। ऐसे ये लिखे हुए हैं, ये थोड़ा लिखने में नहीं हो पाया था तो इसलिए, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is an endothermic reaction. इसमें से कौन सी एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, क्या होता है उस रिएक्शन में, वो बताना है आपको। तो वो होता है reaction in which heat is absorbed, तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। रिलीज़ नहीं होती है, रिलीज़ होती है किसमें, एक्सोथर्मिक में, हम एब्जॉर्ब करते हैं किसमें, एंडोथर्मिक में, ठीक है। तो हमेशा याद रखना है आपको। Next question 21, what is the process of conver-, conversion of solid state directly to gaseous state called. तो उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं सब्लिमेशन। इस प्रोसेस को हम सब्लिमेशन बोलते हैं। अगर देखो आपको ये बेसिक्स बिल्कुल बेसिक्स हैं, बिल्कुल बेसिक्स हैं, ठीक है। अगर आपको बेसिक्स नहीं आते हैं तो आप टाइप करना क्लास नाइन्थ का या टेंथ का, टेंथ का करना, तो टेंथ की बेसिक केमिस्ट्री, बेसिक केमिस्ट्री, ठीक है। अगर आपको इसमें से क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, जैसे कुछ लोग होंगे जो कर लेंगे, बिल्कुल सारे क्वेश्चंस कर लेंगे, कुछ ही गलत होंगे, कुछ लोग होंगे जिनको नहीं आ रहे होंगे, कुछ लोगों को बहुत ईजी क्वेश्चंस लग रहे होंगे। तो जिन लोगों को नहीं आ रहे हैं और जो लोग कर पा रहे हैं उन्हें तो करने की ज़रूरत नहीं है, जिन लोगों को नहीं आ रहे हैं, बहुत कम क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आप क्या करना, आप क्लास टेंथ की बेसिक केमिस्ट्री बाई फिजिक्स वाला से आप डालना। तो एक मैम आएंगी, मोटी सी मैम है, क्यूट सी दिखती हैं, तो उनसे पढ़ना आप बेसिक केमिस्ट्री बहुत अच्छी पढ़ाती हैं और आपकी बेसिक्स जो हैं आपके वो मजबूत हो जाएंगे और स्ट्रांग हो जाएंगे, ठीक है, याद रखना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 22, ड्यूरिंग समर कॉमा, स्पॉन्सर्ड नहीं है ये वीडियो, ठीक है, स्पॉन्सर्ड मत समझना, मुझे अच्छा लगा कि बच्चों को बताना चाहिए तो मैंने इसलिए बता दिया, आप लोगों की हेल्प हो जाएगी, अच्छी केमिस्ट्री हो जाएगी आप लोगों की, ठीक है, बेसिक से याद है इस एग्जाम में। तो 22 क्वेश्चन है, during summer comma water kept in an earthen pot becomes cool because of the phenomena of, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा, इवेपोरेशन। तो ये सारे ही आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सारे बेसिक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं, तो आप नाइन्थ टेंथ की जो केमिस्ट्री होती है बेसिक वो पढ़ लेना, बस इतना कहूँगी मैं आपसे। A liquid intense initially, a liquid initially contracts when cooled down to 4 degree Celsius, but on further cooling down to 0 degree Celsius it expands. The liquid is, तो क्या है वो, क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा वाटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the rate of evaporation of liquid does not depend upon, तो जो रेट होता है इवेपोरेशन का लिक्विड में वो किस पे डिपेंड नहीं करता, तो वो होता है इट्स मास पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following can extinguish fire for fire more quickly, तो ये होता है, तो ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा बॉइलिंग वाटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, just a minute, dash expansion makes the Eiffel Tower taller during summers, तो इनमें से कौन सी चीज़ है जो आईफिल टावर को समर्स में बहुत लंबा बनाती है, तो वो होती है थर्मल, थर्मल एक्सपेंशन की वजह से जो आईफिल टावर होता है वो टॉलर दिखता है किसमें, समर्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 27 बोल रहा है rate of evaporation increase with, तो रेट होता है जो इवेपोरेशन का वो किससे इंक्रीज होता है, तो वो होता है इंक्रीज ऑफ सरफेस एरिया की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, what is an exothermic reaction, इनमें से कौन सी है जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो वो है आपकी reaction in which the heat is released. Next question देखिए 29, the first law of thermodynamic is concern with the conversion of, conversion of, तो वो है आपका एनर्जी, एनर्जी की वजह से। Last but not the least आपका फिजिक्स खत्म हो गया। तो at what temperature the density of the water is maximum, तो ये क्वेश्चन आपका मेरे हिसाब से 2022 का या 2023 का क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, आप लोग चेक कर लेना एक बार, ठीक है। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, 4 डिग्री सेल्सियस। ये क्वेश्चन बहुत ही पी वाई क्यू है, ये समझिए आप।
PYQ, ठीक है। चलिए केमिस्ट्री में मूव करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए, सो द क्वेश्चन इज वो, uh, which of the following gases is present under pressure in soft drinks. तो ये आपको सभी को पता होगा, इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। इसका आंसर मैं नहीं बता रही। केमिस्ट्री में एक क्वेश्चन हो गया, दो क्वेश्चन आपकी फिजिक्स में हो गए, बेसिक क्वेश्चन है, बिल्कुल आपको आंसर करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when a solution is separated from a solvent by a semi permeable membrane then phenomena taking, taking place is called. तो उसको हम ऑस्मोसिस बोलते हैं, सभी को पता है यार, ये बॉटनी का वो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 33 बोलता है amount of glucose required to prepare 250 gram of a 5% solution of glucose by mass is. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा 12.5 ग्राम। तो इसका जो मैं आपको आंसर भी बता देती हूँ, ठीक है, कैसे निकलेगा। हाँ, तो इसका आंसर बेटा क्या होगा देख लीजिए आप कैसे हुआ। सॉल्यूशन आपका मैंने नीचे दे रखा है, इसमें सबसे पहले परसेंटेज ऑफ सॉल्यूशन क्या है आपका 5% है क्वेश्चन में, ठीक है, तो हमने 5 लिख लिया, यहाँ पे 5 लिख लिया। फिर मास ऑफ सॉल्यूशन क्या है, तो मास ऑफ सॉल्यूशन हमारा क्या है 250 ग्राम है, तो सॉल्यूशन आपका ग्लूकोज है, तो हमारा मास ऑफ सॉल्यूशन हो जाएगा 250 ग्राम, ठीक है, ये आपका मास ऑफ सॉल्यूशन का। फिर हम निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है, percentage of solution equals to mass of solute by mass of solution into 100, ये आपका फॉर्मूला होता है। देन हम फिर हम निकालना क्या है, हमें निकालना है मास ऑफ सॉल्यूट का मास निकालना है। तो सॉल्यूट का मास कैसे निकालेंगे, तो mass of solute, solute equals to आपका हो जाएगा 5, यहाँ से कर लेंगे, देखो मास ऑफ सॉल्यूट ये निकल आएगा, तो हमारा जो मास ऑफ सॉल्यूशन है वो परसेंटेज ऑफ सॉल्यूशन के पास पहुँच जाएगा। तो 5 आपका परसेंटेज ऑफ सॉल्यूशन है, मास ऑफ सॉल्यूशन आपका 250 है, ठीक है, देन आपका डिवाइड बाई 100। अभी एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, कितना बचा है ऊपर, कितना बचा है 25 इंटू फाइव कितना होता है 125, नीचे 10 बचा है। ये तो आपको बेसिक मैथ तो आती होगी आपको, जब 10 नीचे होते हैं तो हमारा एक के बाद में पॉइंट लग जाता है, 12.5 ग्राम आ जाएगा, मतलब आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। If we add salt to pure water, अगर हम पानी में, प्योर पानी में अगर हम सॉल्ट को ऐड करते हैं तो it's boiling point will be क्या होगा, तो वो होगा इंक्रीज हो जाएगा आपका बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following forms are colloidal solution in water. तो इसमें से कोलोइडल सोल्यूशन कौन सा बनाता है वो आपको बताना है, तो वो होता है आपका स्टार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका water is colloidal form when, option इसका सही होगा, ठीक है। Water is dispersed in fat, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। Sorry for interrupt. Milk is, milk क्या है, तो मिल्क आपको बताना है वो क्या है, तो वो है आपका फैट डिस्पर्स इन वाटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है smoke is an example of, smoke किसका एग्जाम्पल है? तो वो है सॉलिड डिस्पर्स इन गैस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो ब्राउनियन मूवमेंट था वाज डिस्कवर्ड बाय, किसने डिस्कवर किया था? तो वो थे आपका रॉबर्ट ब्राउन ने ब्राउनियन मूवमेंट को डिस्कवर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, good conductor have many loosely bound, तो वो क्या होते हैं आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं गुड कंडक्टर्स में। सो द क्वेश्चन इज़ के calculate number of electrons in the ये, तो आपको बताना ये एग्जैक्टली लिखा कैसा है बेटा। ये देखिए मैंने इसे कम्युनिटी पोस्ट पे पोस्ट किया था इस क्वेश्चन को, तो आप लोगों ने आंसर नहीं दे पाया है और एक बच्चे ने मेरे से बोला था मैम इसका आंसर आप वीडियो में बताएं, तो ठीक है मैं बता देती हूँ। तो एग्जैक्टली जो लिखा हुआ है ये ऐसे लिखा हुआ है, सिक्सटीन है, माइनस की टू वैलेंसी है ओ पे, ऑक्सीजन पे, और एट नीचे हैं, ऊपर सिक्सटीन है, ठीक है। तो हमें सबसे पहले इसमें क्या करना पड़ेगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए नंबर ऑफ न्यूट्रॉन पहले निकालने पड़ेंगे। तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जब आप निकालोगे, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जब आप निकालेंगे तो वो निकलेंगे सिक्सटीन माइनस एट, ठीक है, कितना बचेगा, आठ आ जाएंगे। अब आठ में आपको जो बैलेंस ही है आपकी वो प्लस करनी है। अगर यहाँ पे प्लस का वन होता तो हम माइनस करते वन, ठीक है। इसमें माइनस के टू हैं, माइनस के होते हैं तो वो हमें प्लस में लिखने पड़ते हैं और प्लस के होते हैं वो हमें माइनस में लिखने पड़ते हैं। तो जब हम इनको प्लस में कर लेंगे तो इसका जो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे वो कितना आ जाएंगे, टेन आ जाएंगे। आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे और उस क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि twenty two forty two sorry in electro refining the pure metal is deposited on, जो आपका इलेक्ट्रो रिफाइनिंग होता है उसमें प्योर मेटल जो होता है किस में डिपॉजिट होता है, तो वो आपका ऑप्शन हो जाएगा, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा आपका ए, कैथोड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका molten sodium chloride conduct electricity due to the presence of, तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा फ्री आयंस की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in galvanization iron is coated with, तो ये तो सभी को पता होगा, इसका भी आंसर आपको लोगों को करना है, मैं नहीं करूँगी, इसका आंसर आप लोग करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when iron is expose to moist air, किसी भी एयर में आपको पता है जब हम आयरन को रखते हैं, जैसे आपके गेट होते हैं, दरवाजे होते हैं, खिड़कियाँ होती हैं आपकी, जंगले होते हैं, जो जो खिड़कियाँ ही बोलेंगे यार क्या बोलेंगे जो भी है, तो वो होती है, तो वो मॉइस्ट एयर जब उन्हें लगती है, आयरन की चीज़ें होती हैं उसमें, और रेडिश ब्राउन आपका होता है, कोट कर जाता है उसके ऊपर, जिसे हम हाइड्रेटेड आयरन बोलते हैं और आयरन ऑक्साइड, तो उसका जो फार्मूला है वो क्या है, F E two O three है। इज़ डिपॉजिटेड ऑन इट, जो आपके दरवाजे होते हैं लोहे के, उन पर लॉन्ग टर्म में जाके जब मॉइस्ट एयर उन्हें मिलती है तो उस पर रेडिश ब्राउन कोटिंग हो जाती है उन दरवाज़ों पे, लोहे के दरवाज़ों पे। तो उस रेडिश ब्राउन कोटिंग को हम कहते क्या हैं वो आपको बताना है। तो ये तो सभी को पता होना चाहिए मेरे हिसाब से, अगर आपने पढ़ा हो, थोड़ी सी आपने इन्वायरमेंट पढ़ी है तो आपको सभी को पता होगा, उसे रस्ट बोलते हैं हम, ठीक है। रस्ट आ जाती है। रस्ट को सेव करने के लिए, मतलब लॉन्ग टर्म में यूज़ करने के लिए या फिर लॉन्ग टर्म चलाने के लिए लोहे के दरवाज़ों को हम जिंक से पेंट करते हैं जिससे कि जो रस्टिंग होती है वो बहुत दिनों में आए या फिर लेट आए वो रस्टिंग, ठीक है। तो जो मॉइस्ट एयर होती है वो ज़्यादा हार्म नहीं पहुंचा पाती है आयरन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the deterioration of a metal Y in electrochemical process is commonly termed as, तो ये होता है आपका कोरोशन। तो ये सारे जो आपके चीज़ें हैं ना, कोरोशन, रस्ट, डस्ट वस्ट सब कुछ, वो एक लेक्चर है आपका, उसको दो तीन घंटे का है या फिर अराउंड डेढ़ घंटे का होगा, जो मैंने आपको बताया है फिजिक्स वाला पे टेंथ बेसिक केमिस्ट्री डालना। तो एक मैम आएंगी मोटी सी, थोड़ी सी मोटी सी हैं, गोलू सी छोटी सी, तो वो आपको पढ़ाएंगी, ये सारी चीज़ें उसी में कवर हो जाएंगी आपकी, अगर आपको नहीं आता ये चैप्टर तो, ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो रहे हैं तो आपके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which compound comma when deposited in water conducts electricity and forms a basic solution. तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एन ए ओ एच हो जाएगा, ठीक है। Next question, the unit of mass number is, तो मास नंबर की यूनिट क्या होती है, तो ये होती है आपकी यूनिट लेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the unit of equivalent conductivity is, unit होती है इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी की यूनिट आपको बतानी है, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बताइए मुझे। तो इसका जो निकालने का जो फॉर्मूला है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन, ठीक है, थर्ड ऑप्शन आपका सही है। फॉर्मूला कैसे निकालेंगे, तो फॉर्मूला होता है आपका equivalent equals to equivalent conductivity equals to का फॉर्मूला होता है के, ये कंडक्टिविटी होती है आपकी के इंटू वन थाउजेंड अपॉन आपका, ये आपका क्या है, नॉर्मेलिटी है, ठीक है, नॉर्मेलिटी। तो नॉर्मेलिटी को हम इक्विवेलेंट में लिखते हैं, आपको पता हो। तो देखिए यहाँ पे के की क्या हो जाएगी, के की फॉर्मूला होता है के का बेटा कंडक्टिविटी, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी या फिर conductivity equals to one upon rho. तो रो क्या है आपकी रेजिस्टिविटी होती है, ठीक है, याद रखना है आपको। तो ये होता है आपका, तो इसका जो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इसका जो यूनिट हो जाएगी के की वो हो जाएगी आपकी ओम पर ओम सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर, ठीक है। और वन थाउजेंड का तो कोई यूनिट होता ही नहीं है। जो आपका नॉर्मेलिटी होती है उसका होता है आपका इक्विवेलेंट अपॉन सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, इक्विवेलेंट अपॉन सेंटीमीटर क्यूब, ये आपकी वो होती है। तो यहाँ पे ग्राम भी लिख सकते हो, अगर आप ग्राम लिखना चाहो तो इक्विवेलेंट लिख दो, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो अभी आप क्या करोगे, तो सेंटीमीटर क्यूब है वो ऊपर पहुंच जाएगा, इक्विवेलेंट आपका वो ऊपर पहुंच जाएगा। तो कैसे कैसे पहुंचेगा, पर ओम हो जाएगा, तो सेंटीमीटर क्यूब ऊपर जाएगा तो कितना आएगा हमारा, यहाँ जैसे वन फोर थ्री टू करते हैं ना, तो वैसे करना है। तो जब हम तीन में से माइनस का वन घटाएंगे तो दो बचेगा, तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, और इक्विवेलेंट आपको ऊपर पहुंचेगा तो ये माइनस में पहुंच जाएगा, ई क्यू और माइनस वन, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए the unit of specific conductivity, तो यूनिट बतानी है स्पेसिफिक कंडक्टिविटी, तो वो इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन रो, ठीक है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, मतलब इसकी जो रेजिस्टिविटी है उसका आपका पर ओम पर सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fifty one, galvanization iron sheet have a coating of, किसकी कोटिंग होती है गैल्वनाइजेशन आयरन के ऊपर, तो वो होती है आपकी लेड की, याद रखना है आपको, ठीक है।
तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो क्या हो जाएगा, जिंक हो जाएगा, ठीक है, गैल्वनाइजेशन आयरन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इफ़ मेटल ए रिप्लेस करता है मेटल बी को और with solution, metal A is known as, तो उसको क्या बोलेंगे हम, तो वो हो जाएगा आपका more is more reactive than B. Next question देखिए, which of the following metals displace iron from iron chloride, तो इनमें से कौन सा मेटल है जो डिस्प्लेस कर देगा आयरन क्लोराइड को, आयरन क्लोराइड को किसी भी उससे मेटल से, तो वो हो जाएगा ऑप्शन आपका जिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, dash does not react with dilute H C L, इनमें से कौन सी चीज़ है जो रिएक्ट नहीं करती है डाइल्यूट एच सी एल के, तो वो होती है आपकी कॉपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the temperature at which the volume of a gas becomes zero, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा absolute zero temperature. Next question है आपका, the mass of six point zero two into ten twenty three molecule of C O is, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका फर्स्ट। मास निकाल सकते हो आप इसका, ठीक है। बेटा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा, इसलिए निकल आएगा। आप देख लो सी और ओ का मॉलिक्यूलर वेट होता है जो, उसको कैलकुलेट कर लो और आपका निकल आएगा, ठीक है। ट्वेल्व हो जाएगा आपका किसका, सी का, और सिक्सटीन हो जाएगा आपका ओ का, ट्वेंटी एट हो जाएगा। आप नंबर ऑफ मोल से भी निकालना चाहो तो उससे भी निकल आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी सेवन, बोल रहे हैं आपसे at N T P volume of twenty gram of C O two will be, तो आपका लीटर में बताना है, ये वही वॉल्यूम बताना है, तो आपका इलेवन पॉइंट टू लीटर आ जाएगा आपका, ठीक है। ये भी कैसे निकालना है आपको, वैसे निकालना है जैसे हम निकालते हैं ना नॉर्मेलिटी मोलारिटी, तो उस हिसाब से निकालना है, ठीक है, आ जाएगा वॉल्यूम आपका। If the vapour density of a gas is fourteen molecular mass will be, अगर कोई भी गैस की डेंसिटी वेपर डेंसिटी कितनी है, फोर्टीन मॉलिकुलर है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, identify the intensive property from the following, इनमें से इंटेंसिव प्रॉपर्टी बतानी है, तो वो होती है आपकी टेम्परेचर इंटेंसिव प्रॉपर्टी है एक। Sixty last but not the least chemistry में, which one of the following is an extensive property, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या है, एंथैल्पी। चलिए नेक्स्ट सब्जेक्ट पे हम मूव ऑन कर लेते हैं। तो आपका ये क्वेश्चंस हो गए हैं आपकी केमिस्ट्री के। अभी हम बायोलॉजी के क्वेश्चंस देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन इज है आपका gibberellins the plant growth hormone are extracted from, तो जो प्लांट ग्रोथ हार्मोन होता है जिब्रेलिन कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया था, एक हार्मोन है ग्रोथ हार्मोन, तो वो किया था हमने फंगस से एक्सट्रैक्ट, ठीक है। और भी चीज़ें आपको इसके बारे में बताऊंगी। सेकंड क्वेश्चन है आपका, सेकंड मतलब सिक्सटी टू क्वेश्चन है, the type of root found in betel vine, तो कौन सी टाइप की रूट पाई जाती है, वो पाई जाती हैं आपकी क्लाइंबिंग रूट पाई जाती हैं आपकी बेटल विन में। जैसे आपकी वेल वगैरह होती है तो उनमें रूट ही पाई जाती है, क्लाइंबिंग रूट पाई जाती हैं, ठीक है।
Next question, the first form primary xylem element are called. तो फर्स्ट फॉर्म जो प्राइमरी जाइलम होते हैं आपके वो क्या होते हैं, वो आपके होते हैं प्रोटोजाइलम, इसका ऑप्शन ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो लेटर आपकी सेकंड जो आपकी ग्रोथ होती है प्लांट में प्राइमरी जाइलम में, तो उसको क्या बोलते हैं हम, तो उसको बोलते हैं हम, बताती हूँ मैं आपको, दूसरा मेटाजाइलम, ठीक है, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका। Rust of wheat is a, rust of wheat क्या है आपकी, ये बतानी है आपको। तो रस्ट ऑफ वीट होती है आपकी, वो होता है आपका fungal disease. Red rot of sugar is cause हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका, आप पढ़ लेना यार, मुझे नहीं पढ़ना आ रहा ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the mode of transmission of disease yellow vein mosaic of bhindi okra. तो वैसे ये चैप्टर ना हटा दिया है आपका, स्ट्रेटजी ऑफ फूड एनहांसमेंट से है, तो ये इसका ऑप्शन हटा दिया है, ठीक है। ये क्वेश्चन ही पूरा आप एलिमिनेट कर दो, क्योंकि नीट का जो एनटी है उन्होंने हटा दिया नीट के लिए, तो इसके लिए तो पता नहीं, लेकिन नीट के लिए मुझे लगता है अगर नीट के लिए हटा दिया तो इसमें भी हटा दिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है मायरमिकोलॉजी इज स्टडी ऑफ, तो यह किसकी स्टडी कहलाती है ये आपको बताना है। तो ये आपकी आंट्स की स्टडी कहलाती है। Study, study of antigen and antibodies found in blood, तो ये आपकी क्या कहलाती है, सेरोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस स्टडी से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन कल आपको कराया था, आ, किस पे कराया था, फिंगर प्रिंटिंग पे मैंने डाली थी कम्युनिटी पोस्ट पे। Study of disease like cancer, तो ये होती है आपकी ऑन्कोलॉजी बोलते हैं, सभी को पता है। Next question, study of insect is called, study of insect is called आपका एंटी एंटोमोलॉजी, ठीक है। Study of bone is called, study of bone कहलाती है, बताइए मुझे, ऑस्टियोलॉजी, ठीक है। ये आपका सेकंड ऑप्शन हो जाएगा स्टडी ऑफ बोन्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नेरिस जो होती है Pheretima and Hirudinaria blood sucking leech होती हैं ये, ठीक है, आर एग्जाम्पल ऑफ फाइलम, तो ये तो सभी को पता होगा भाई, सभी को पता है, मुझे भी पता है, एनलिडा का है ये एग्जाम्पल, एनलिडा का है, एस्केलमेंथीस का है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the golden view of sea cell is due to, तो ये आपका होता है पॉलीराइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है the second largest phylum is, second largest phylum क्या है आपको बताना है, जल्दी से बताइए क्या होगा। मैं काउंट ऑन करती हूँ, 1 2 3 4, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा मोलस्क। और फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है, आर्थ्रोपोड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what type of a body plan does coelenterates, ctenophores and echinodermate have, तो जो बॉडी प्लेनिंग होती है उनकी वो होती है आपकी रेडियल, रेडियल बॉडी प्लेनिंग होती है, आप अपने NCERT में पढ़ लेंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है टीनिया है, टीनिया मतलब टैप वॉर्म, फेसियोला मतलब लिवर हुक और एग्जाम्पल ऑफ द फाइलम, तो ये प्लेटीहेलमिन्थीस की एग्जाम्पल होती हैं, याद कर लेना सारे एग्जाम्पल, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
Next question, larva of house fly is called, larva of house fly is called, तो ये होते हैं आपके आपका मैंगो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये काला आजार इज ट्रांसमिटेड बाय, काला आजार किसकी वजह से होता है? तो वो होता है आपका सेंट फ्लाई की वजह से काला आजार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ऑक्टोपस कम्स अंडर फाइलम, तो ये तो सभी को पता है इकाइनोडर्मेट्स की वजह से आता है ये, सॉरी बेटा ये आपका मोलस्का में आती है ऑक्टोपस, चेक कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीडलेस फ्रूट जो होते हैं are you no use in, तो ये होता है आपका कोकोनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a true fish, तो ट्रू फिश है आपकी फ्लाइंग फिश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which animal may suffer from foot and mouth disease, तो ये आपका ऑप्शन है मोर ऑप्शन आर करेक्ट है इसमें से, तो एकदम एट्टी टू आप एक कंफर्म करिए, ठीक है, हमने कंफर्म कर लिया फ्लाइंग फिश ही है। Among the breeds of cows mentioned below which one is not indigenous, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका excretion in hemichordate takes place by, तो एक्सक्रीशन होता है हेमिकॉर्डेट का, वो होता है ग्लोमेरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका विच हेमिकॉर्डेट का आप एग्जाम्पल बताने हैं मुझे, तो एग्जाम्पल में तो आपको ब्लैनोग्लोसस एक एग्जाम्पल है, अच्छा मुझे यही याद है बेटा तो मैं और कुछ कर नहीं सकती, ये एग्जाम्पल आपको याद रखना है ब्लैनोग्लोसस हेमिकॉर्डेट का। Which of the following are cold blooded animal, तो कोल्ड ब्लडेड एनिमल का आपको पता ही होंगे, वो कहते हैं फिशेस होती हैं। The animal associated seen in a sucker fish attach to a shark is, तो वो कमेंसलिज्म। आपको इसमें ना वो बताना है, रिलेशनशिप बताना, रिलेशन था शायद, पता नहीं, पॉपुलेशन इंटरेक्शन बताना है, सॉरी। तो पॉपुलेशन इंटरेक्शन आपके कई टाइप के होते हैं, जैसे कमेंसलिज्म होता है, पैरासिटिज्म होता है आपका, म्यूचुअलिज्म होता है आपका, और कंपटीशन होता है आपका, ठीक है, कंपटीशन जिसे बोलते हैं हम, और आपका क्या होता है और भी होते हैं, अमेंसलिज्म भी होता है। तो इसमें से आपको बताना है कि देखो कितने डीपली क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया है, ठीक है, तो आपको याद रखना है ये क्वेश्चन। और जैसे देखिए आपकी जो चीज़ें होती हैं कि एमेंसलिज्म होता है, उसमें से वो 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 पूछ लेते हैं, जैसे कि जीरो प्लस है या फिर जीरो माइनस है या प्लस प्लस है, तो प्लस प्लस होता है वो म्यूचुअलिज्म में आता है, कमेंसलिज्म में आता है जीरो प्लस, और अमेंसलिज्म में आता है जीरो माइनस, कंपटीशन में आता है माइनस माइनस। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। लास्ट टाइम ये मैंने पढ़ाई थी दो हज़ार बाईस के लिए भी, मतलब तेईस का पेपर जिन्होंने दिया था उन्होंने पढ़ाई थी मैंने ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है penguin is found only in, तो पेंगुइन किसके लिए पाई जाती है? तो वो पाई जाती है आपकी अटलांटिका में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what are a group of dolphin called, कैसे ग्रुप होते हैं डॉल्फिन में वो आपको बताने हैं, डॉल्फिन कॉल्ड, तो वो आती हैं आपकी जो पावो, पावो है आपका, Pavo, Pavo is the zoological name of the, तो मुझे भी पता है यार, पीकॉक का है ये, ये पीकॉक का है, ये नीट में क्वेश्चन आया था, याद रखना बेटा, और ना बर्बाद हो ये समझ लो तुम, ठीक है। <laughs> पीकॉक का है ये, ये नीट में क्वेश्चन आ चुका है 2022 के क्वेश्चन पेपर में, 22 में, हाँ 22 में आ चुका है, ठीक है। कुछ ऐसा एग्जैक्टली ऐसा नहीं था, लेकिन आपको नेम आपको पता चल रहा है ना आपको किस लेवल की तैयारी करनी है, तो आपको कुछ चीज़ें हैं जो याद करनी करनी है और वो NCERT से पढ़नी पढ़नी है। और ये सारी हेल्प कराई है मेरी छोटी बहन ने, सारे आंसर्स बताए मेरी छोटी बहन ने, तो उसके लिए भी थैंक यू बोलना, ठीक है। तो that's it for today, bye, take care.